हेलो स्टूडेंट, इस वीडियो में आप सबको हम फोर सेम इलेक्ट्रिकल बैच के बारे में जानकारी देंगे, जो ऑनलाइन मोड मोड के लिए भी होगा और ऑफलाइन मोड के लिए भी आपका होगा। लेकिन हम बैच का जानकारी देने से पहले हम सबसे पहले हम अपनी ऑनलाइन मोड की कमजोरी बताते हैं, जो सच है, मैं भी इसको एक्सेप्ट करता हूँ। जब सर्वप्रथम 2020 में कोरोना काल आया था तो उस समय रियली में मैं ज़्यादा टेक्नो फ्रेंडली नहीं हूँ। टेक्नो फ्रेंडली इट मीन्स कहने का मतलब गूगल, ये सब यूट्यूब वगैरह से सिर्फ बहुत कम रिश्ता रखता हूँ। और यही कारण है कि मैं जब कोरोना काल 2020 चल रहा था तो उस समय हमको ऑनलाइन क्लास के बारे में उतना ज़्यादा आइडिया नहीं था, कोई विशेष जानकारी नहीं थी। तो किसी तरह जानकारी सीखते सीखते मैंने सबसे पहले जुलाई 2020 में अपना यूट्यूब चैनल बनाया। उसके बाद फिर अपना हमने ऐप बनवाया। तो लेकिन ऐप के बारे में हमें विशेष जानकारी नहीं था। मैं बैच बना करके पहले यूट्यूब पर वीडियो डालता था, वहाँ से उसका लिंक डालता था। इसी तरह करते करते मैंने बच्चों को ज़्यादा विशेष ध्यान नहीं दे पाया ऑनलाइन में। जो मेरी ऑफलाइन बैच की स्ट्रेंथ था, जो हमारी काबिलियत था, मैंने ऑनलाइन बच्चों को उतना 2020 में नहीं दे पाया। लेकिन हमने थोड़ा सा इम्प्रूव किया 2021 में आकर के, थोड़ा सा इम्प्रूव, लेकिन उसमें भी बहुत सारी कमियां रही। फिर भी मैं ऑफलाइन के रेस्पेक्ट में ऑनलाइन में ज़्यादा बच्चों को गाइड नहीं कर पाया। लेकिन हाँ, वीडियो की जो क्वालिटी थी किसी से बेहतर था। वीडियो को, वीडियो में पढ़ाने का तरीका वही था, सब कुछ वही था, लेकिन जो बच्चों पर ध्यान देना चाहिए वो हमने नहीं दे पाया। जो गाइड करना चाहिए, उसको समझाना चाहिए, मोटिवेट करना चाहिए, वो हमने नहीं कर पाया। उसी तरह चलते चलते आज 2022 आ गया। 2022 में भी हमने कभी बैच निकाला थर्ड सेम ऑनलाइन में। इसमें भी बहुत सारी हमारी कमियां रही, मैं इस कमियों को एक्सेप्ट करता हूँ। हमको लगता था पहले, जैसा लगता था, मैं पर्सनली बोल रहा हूँ, जो भी कहूँगा सच कहूँगा, जो बात होगी सच होगी। हमको लगता था ऑफलाइन बैच, ऑनलाइन बैच जो होगा ज़्यादा दिन नहीं चलेगा, ऑनलाइन क्लासेस अल्टीमेटली बंद हो जाएंगे। लेकिन अब हमें लगना लगा है कि बच्चे अभ्यस्त हो चुके हैं ऑनलाइन मोड में। बच्चे को अब ऑनलाइन कोर्स चाहिए, वो घर में रह के पढ़ना चाहते हैं, अपने कॉलेज में रह के पढ़ना चाहते हैं। तो इसलिए इस बार हम अपनी स्ट्रैटेजी, हम अपनी मानसिकता को अब इस बार टोटली बदल दिए हैं कि नहीं, अब ऑनलाइन सच्चाई है, इसको आप एक्सेप्ट करना होगा। ऑनलाइन में अब बच्चे पढ़ते हैं, घर में रह के पढ़ना चाहते हैं, कॉलेज में रह के पढ़ना चाहते हैं, अपना हॉस्टल में रह कर के बच्चे पढ़ना चाहते हैं।
इसलिए इस बार ऑनलाइन क्लास की स्ट्रेंथ वही होगी, ऑनलाइन बैच की जो पोटेंशियल होगा वो वही होगा जो ऑफलाइन बैच की पोटेंशियल होगी। हमारी बच्चे मार्केट में यूँ कहते हैं कि सर का ऑफलाइन क्लास बेहतर है, नहीं, अब उस चीज़ को भूल जाओ। मैंने अपनी हमारी जो कमियां था, हमारी जो कमज़ोरी थी, मैंने भी बता दिया, लेकिन इस अब कमज़ोरी नहीं, हम अपनी कमज़ोरी को अब स्ट्रेंथ बनाएंगे, अपनी ताकत बनाएंगे और उसी कमज़ोरी और उसी स्ट्रेंथ का ताकत बनाते हुए इस बार ऑनलाइन मोड के बच्चे को इतनी बेहतर तरीक़ा से मोटिवेट और गाइड करेंगे कि वो ऑफलाइन वाले जो बच्चे हैं उनसे कम नहीं होंगे। यही कारण देखो अभी दिन रात मैं उसी पर मेहनत कर रहा हूँ, लगातार मैं अपना असाइनमेंट तैयार कर रहा हूँ, बना रहा हूँ, पूरा स्टडी मटेरियल मैं रेडी कर रहा हूँ ऑनलाइन के लिए एकदम। दिन भर रात देर रात तक मेहनत करना सिर्फ ऑनलाइन मोड के लिए भी काम कर रहे हैं जितना बेहतर, क्योंकि मार्केट में जो हमारे बारे में फैला दिया था कि ऑनलाइन उनका बेहतर नहीं है, इस बार सारा मिथक तोड़ देंगे, क्योंकि जिद हो चुका है, जुनून हो चुका है कि नहीं ऑनलाइन में हम कैसे पीछे रह सकते हैं, ऑफलाइन हमारी स्ट्रेंथ है तो अगला जो आने वाला कल होगा ऑनलाइन में भी हमारा स्ट्रेंथ होगा। वही ताकत, वही जुनून, वही जज्बा, वही मेहनत जो ऑफलाइन में है इस बार ऑनलाइन में होगा। तो हम अपनी कमजोरी के बारे में बता दिए, जो था मैंने सब कुछ कह दिया, आप लोग भी जानते होंगे कि सर की क्या कमजोरी रही, लेकिन क्वालिटी कोई नहीं कह सकता कि ख़राब पढ़ाते हैं, कोई चैलेंज कर सकते हैं कि कोई नहीं कह सकता है कि वो ख़राब पढ़ाते हैं। हाँ, मैंने ध्यान नहीं दिया, गाइड नहीं कर पाया ढंग से, बच्चे से इंटरैक्ट नहीं पाया हो पाया टाइम टू टाइम, ये हमारी कमजोरी थी, ये हमारी कमियां था, मैं इस कमियों को एक्सेप्ट करता हूँ, लेकिन इस बार वो सारी कमियां हमारी ताकत बन के उभरेगी। आप सबसे प्रॉमिस कर रहा हूँ इस लाइव वीडियो में। चलिए अब हम सबसे पहले बैच के बारे में जानकारी देते हैं, जो कमियां था मैंने बतला दिया। अब सबसे पहले हम बैच के बारे में जानकारी देते हैं। अबाउट ऑनलाइन, देखो ऑनलाइन जो बैच है फोर्थ सेम इलेक्ट्रिकल का वो ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है ऑनलाइन। इस बैच की खासियत इस बार क्या होगी कि आपको चार सब्जेक्ट का power electronics, AC machine, transmission and distribution, electric drive, ये सारा मेरा कोर पेपर है। मैं ऑलरेडी बच्चे आप तो जानते ही कि specially sir power electronics machine, power system जाने जाते हैं और मोस्ट ऑफ दी जो पटना में बच्चे तैयारी कर रहे हैं, इवन कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या दूर दराज के इलाकों में, आप देख सकते हैं उनके कि यहाँ मेरा नोट्स ज़रूर जीरोक्स मिल जाएगा सनम फोटोकॉपी से पटना राजीव नगर में। हाँ, तो इस बार करीब करीब वो तो 500 से ऊपर ज़्यादा कॉपियाँ बेचा है पावर इलेक्ट्रॉनिक्स की।
तो जो चार सब्जेक्ट है, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स, एसी मशीन हो गया, आपका ट्रांसमिशन डिस्ट्रीब्यूशन हो गया, आपका इलेक्ट्रिक ड्राइव हो गया, इसका प्री रिकॉर्डेड वीडियो मिल जाएगा आपको। वो प्री रिकॉर्डेड वीडियो 10 मिनट, 12 मिनट, 15 मिनट के होंगे, जो काफ़ी इफेक्टिव वीडियो होगा। लेकिन एक सब्जेक्ट जो है सोलर पावर टेक्नोलॉजी, उसका प्री रिकॉर्डेड वीडियो नहीं मिलेगा। अब कहिएगा तो क्या होगा सर? अब मैं बता रहा हूँ, प्री रिकॉर्डेड वीडियो सिर्फ चार सब्जेक्ट की होगी। पाँच तारीख से ऑफलाइन बैच स्टार्ट हो रहा है, पाँच तारीख से, और पाँच तारीख से ऑफलाइन बैच का जो क्लास होगा वो स्मार्ट बोर्ड पर होता है। मैंने स्मार्ट बोर्ड खरीद लिया है, मैंने पीछे, और उसी ऑफलाइन बैच का लाइव क्लास ऑनलाइन वाले के लिए भी अवेलेबल होगा और उस लाइव क्लास का रिकॉर्डिंग भी रहेगा। तो अब देखो एडवांटेज क्या है कि आपके पास ऑलरेडी प्री रिकॉर्डेड वीडियो जो काफ़ी इफेक्टिव होगा, शॉर्ट वीडियो होगा, प्लस लाइव क्लास होगा, लाइव में पढ़ लेंगे, उसका भी रिकॉर्डिंग आपके ऐप में रहेगा। तो सोलर पावर टेक्नोलॉजी जो आपको पांचवा सब्जेक्ट पढ़ना है फोर्थ सेम इलेक्ट्रिकल वालों को, उसका सिर्फ लाइव क्लास होगा और लाइव क्लास का रिकॉर्डेड वीडियो प्रेजेंट रहेगा आपके ऐप में, उसका प्री रिकॉर्डेड वीडियो नहीं रहेगा। लेकिन चार सब्जेक्ट का pre recorded video plus live class और लाइव का रिकॉर्डिंग भी आपका ऐप में रहेगा, समझे? तो ये आपका ऑनलाइन क्लास की ये जो होगा, ये तो हम वाइट बोर्ड पर आपको समझा रहे हैं। ये एक्चुअली मैं क्लास में नहीं हूँ, मैं अपने फ्लैट से सब जानकारी दे रहा हूँ। तो वो जो लाइव क्लास होगा वो स्मार्ट बोर्ड पर होगा। मैंने स्मार्ट बोर्ड खरीद लिया है, मैंने पिछला बार भी बोला था लाइव होगा, लेकिन एक्चुअली हमें कैमरा वाला ने धोखा दे दिया, जिससे हमने स्मार्ट बोर्ड लिया था। तो उन्होंने कैमरा देने में काफ़ी देरी कर दिए, करीब करीब हमको डेढ़ महीना का समय ले लिए। इसलिए मैं थोड़ा सा इसके लिए भी सॉरी बोलना चाहूँगा आप सबों से, जो बच्चे हमारे के यहाँ कोर्स ज्वाइन किए थे, कि मैं कैमरा के वजह से मैंने नहीं दे पाया। लेकिन हम अब हमारे पास सारी कमियाँ दूर हो चुका है, अब कोई बाधा नहीं है। अब है ऑफलाइन बैच। ऑफलाइन बैच जिसको कहते हैं कि सर ऑफलाइन के लिए जाने जाते हैं, नहीं, इस बार दोनों के लिए जाने जाएंगे। <laughs> तो ऑफलाइन बैच आपका पाँच जुलाई से शुरू हो रहा है, पाँच जुलाई से शुरू हो रहा है। ऑफलाइन बैच जो है बाबू वो आपका पाँच जुलाई से शुरू हो रहा है। और ऑनलाइन कोर्स लॉन्च कर दिए हैं। वो जो कोर्स लॉन्च हो चुका है वह Diploma Academy Patna नाम से ऐप है, जो आपको गूगल प्ले स्टोर पर मिल जाएगा, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। स्टूडेंट में आप अपना एनरोलमेंट कर सकते हैं, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी डाल करके वहाँ से इनरोल हो करके आप स्टोर में जाइएगा तो स्टोर में आपको 4 सेम electrical का कोर्स दिखना शुरू हो जाएगा। आप वहाँ से आप जा कर के ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये आपका ऑफलाइन जो बैच है वो आपका 5 जुलाई से शुरू होगा, समझे? हाँ, 5 जुलाई से। लेकिन इसके पहले मैं बता देता हूँ कि आप लोग को जो पढ़ना है एक सबसे vital subject, multi oriented subject, multi disciplinary subject, advance and research oriented subject, it means power electronics. उस पावर इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए आपको 1 जुलाई से बेसिक क्लास चलेगी। 1 जुलाई से पावर इलेक्ट्रॉनिक्स का बेस तैयार करेंगे। 4 दिन, तीन तीन चार चार घंटों की क्लास चलेगी। वो 1 जुलाई से स्टार्ट होगा, जो पावर इलेक्ट्रॉनिक्स का सिर्फ बेस होगा, उसका हम बेस तैयार करेंगे। बात है कि सर अब फी स्ट्रक्चर क्या होगी आपके क्लास की? हाँ, तो मैं बता देता हूँ कि फी स्ट्रक्चर क्या होगा। फी स्ट्रक्चर देख लो, ऑनलाइन वाले के लिए है 3000 रुपया, समझे, 3000 रुपया। बट आपको अप टू, अप टू माने 31 जुलाई तक, देखो अप टू 31 जुलाई करें माने यहाँ तक 1 जुलाई तक आपको 1 जुलाई तक 400 का ऑफ है, माने 400 रुपये का कूपन आपको मिल रहा है, समझ रहे हैं? हाँ, अप टू 1 जुलाई तक, 1 जुलाई तक आपको क्या है, 400 रुपये का ऑफ है। मतलब आपको 1 जुलाई तक जो कोर्स है वो आप 2600 रुपये में ज्वाइन कर सकते हैं। देखो, मुझे कोर्स परचेज कहना ख़राब लगता है, क्योंकि एजुकेशन में ख़रीदना बेचना ये ख़राब वर्ड मानते हैं हम, इसलिए आप 300 रुपया कोर्स का फ़ी है, आप 2600 आपका ऑफ है, आप सॉरी 2600 नहीं 400 रुपया आपका ऑफ है, आप 2600 रुपये इन्वेस्ट करके आप कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। वहीं बात रही ऑफलाइन की, तो ऑफलाइन का जो फ़ी है वो आपका 7700 रुपया फ़ी है, 7700 रुपया फ़ी है। लेकिन आप वन टाइम यदि पेमेंट करते हैं वन टाइम में, तो आपको 7000 रुपया पे करना होगा। वन टाइम, वन टाइम में आपको 7000 पे करने होंगे, समझ में आया? हाँ, वन टाइम में आपको 7000 रुपया पे करना होगा। हाँ, और आपका क्या है, यदि दो इंस्टॉलमेंट में जमा करते हैं तो आपको 7700 रुपये पे करने होंगे। हाँ, और ऑनलाइन वाले के लिए तो हमने बता दिया है कि 3000 कोर्स की फ़ी है, लेकिन 1 जुलाई तक 400 का ऑफ मिल रहा है, कूपन मिल रहा है, आप 2600 रुपया में कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। अब एक चीज़ मैं आपको बता दूं, वीडियो रिकॉर्डेड और लाइव, ये तो मैंने ऑलरेडी ऑनलाइन वालों के लिए बता दिए कि recorded video, pre recorded video चार सब्जेक्ट के मिल जाएंगे, प्लस लाइव क्लास भी मिलेंगे, लाइव का रिकॉर्डिंग भी रहेगा। और जो ऑफलाइन मोड के बच्चे हैं उनको भी हम कोर्स में इनरोलमेंट देंगे, वो बच्चे भी कोर्स को ज्वाइन करेंगे। माने उस बच्चे को भी जो ऑफलाइन मोड में पढ़ रहे हैं उनको भी हम बैच का एसेस देंगे, जो ऑनलाइन क्लास चल रहा उसका एसेस देंगे, ताकि वो भी फ्यूचर में आप अपना रिवाइज कर सकते हैं। हाँ, तो इसका मतलब है कि एक बड़ा बिग आपके लिए अपॉर्चुनिटी क्या है कि जो ऑफलाइन में बच्चे पढ़ेंगे उसको ऑनलाइन कोर्स भी हम देंगे, ताकि वो मान लो क्लास में पढ़ते कुछ चीज़ नहीं समझ में आया या पूछ नहीं पाया, या बहुत सारे बच्चे में ऐसा होता है, या पढ़ते पढ़ते नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट दिन भूल गया, तो उस बच्चे के लिए क्या है कि वो रिवीजन कर सकता है वीडियो देख करके। तो इसका मतलब अल्टीमेटली एक शब्द में हम कह दें कि जो ऑफलाइन में बच्चे पढ़ेंगे उनको हम ऑनलाइन का एसेस भी देंगे। समझ में आया? हाँ, तो इसका मतलब है कि वन टाइम पेमेंट करके आप सात हज़ार रुपया पे करके ऑफलाइन में भी पढ़ सकते हैं, आपको हम ऑनलाइन कोर्स भी देंगे। लेकिन हाँ, कोर्स ऑनलाइन अभी नहीं देंगे क्योंकि ऑनलाइन अभी बैच चलेगी। अब दूसरा क्या है, पेमेंट मोड क्या होगा। पेमेंट मोड ये ऑनलाइन के लिए है। एक तो डायरेक्टली पेमेंट है, डायरेक्टली पेमेंट आप ऐप में जाइएगा, ऐप में स्टोर में जाइएगा, कोर्स पर क्लिक कीजिएगा, कोर्स पर क्लिक करने के साथ आएगा ज्वाइन नाउ करके आता है या पर या परचेज नाउ करके आता है, तो आप वहाँ क्लिक करके आप कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। तो दूसरा इनडायरेक्टली मोड क्या है पेमेंट का, कि एक गूगल पे और फ़ोन पे नंबर है अट्ठासी तिरसठ जीरो तीन six two double five, double eight six three zero three six two double five. ये सुधीर राज करके आएगा आपको गूगल पे और फ़ोन पे जब कीजिएगा तो। ये मेरा छोटा भाई का नंबर है, आप इस पर गूगल पे या फ़ोन पे कर दीजिए, लेकिन हमारे नंबर पर स्क्रीनशॉट भेज दीजिएगा इस नंबर पर six two double five sorry six two double zero seven four nine five nine six, बासठ डबल जीरो चौहत्तर पंचानवे छियानवे। ये व्हाट्सएप नंबर भी है, आप पर्सनल व्हाट्सएप नंबर पर स्क्रीनशॉट भेज सकते हैं, फिर उसके बाद हम आपको कोर्स में ज्वाइन कर देंगे। तो ये आपका तमाम जानकारी हो गया। लेकिन हाँ, इन सब जानकारी के बावजूद भी मैं कुछ चीज़ें मैं आप सबको बताना चाहता हूँ इस वीडियो के माध्यम से। हो सकते हैं किसी बच्चे को ये वीडियो अच्छा लगे भी, किसी को अच्छा नहीं भी लग सकता है, किसी को लगेगा कि फेंक रहे हैं, किसी को लगेगा कि ऐसे बोल रहे हैं, लेकिन सच्चाई क्या है, Diploma Academy Patna जो कोचिंग स्टार्ट हुआ था 2014 में, इसका पहला बैच 2017 में निकला था।
सत्रह बैच की ऑलमोस्ट सभी स्टूडेंट जॉब में है। अठारह बैच की तो कहना ही नहीं है, एक बार में पच्चीस पच्चीस लड़के का एनटीपीसी में सिलेक्शन हुआ है। अभी तक 2022 आज बीत चुका है, तो सत्रह में पहला, अठारह में दूसरा, उन्नीस में तीसरा, बीस में चौथा, इक्कीस में पाँचवा, बाईस में इस बार छठा बैच पास आउट हो रहा है मेरे कोचिंग से। अभी तक तकरीबन पाँच सालों की सफ़र रही है जो पाँच पास आउट स्टूडेंट हुआ है। बैच तो चूँकि कोचिंग तो चौदह में स्टार्ट हुआ था, लेकिन पहला बैच सत्रह में पास आउट हुआ था। तो अभी तक टोटल आपका क्या है, पाँच बैच निकल चुके हैं क्लियरली, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस। इसमें से तकरीबन दो सौ बच्चे का डिफरेंट सेक्टर में जूनियर इंजीनियर के रूप में सिलेक्शन हुआ है। तुम सोच लो, यूपीपीसीएल में टॉपर हमारा स्टूडेंट, पावर ग्रिड में टॉपर हमारा स्टूडेंट, कहीं भी जाए, टाटा स्टील हो चाहे आपका एनपीसीआईएल में हो, एक एक सीट पर भी अगर आ रहा है तो Diploma Academy Patna का कोचिंग का स्टूडेंट है टॉपर। किसी भी एग्जाम में देख लो, इस बार फिर से देखो यूपीपीसीएल में कितना विद्यार्थी का सिलेक्शन हुआ। पिछले बार दो महीने पहले जो रिजल्ट आया उसमें भी हमारे कोचिंग का जलवा है, इस बार आया इसमें भी पांच स्टूडेंट हमारे कोचिंग का जलवा है। मैं नहीं कहता हूँ कि मैंने उसको नौकरी दिलाया, हाँ, लेकिन बेस तैयार करना, जो उसका डिजायर है उसका गोल सेट करवाना कोचिंग के हम योगदान रही है। मैं भी आपको कहता हूँ कि आप एक बार पढ़ करके तो देखो, बदल जाएगी पढ़ने की नज़रिया, बदल जाएगी सोचने की नज़रिया। पढ़ना है तो मुझे एग्ज़ाम पास करने के लिए नहीं पढ़ना है। अरे एक बार जेई बन को तो देखो, क्या रुतबा होता है जेई का। अपने आसपास जो भैया होंगे, मौसा, मौसेरा भैया, फुफेरा भैया, चचेरा भैया, ममेरा भैया, या आसपास के गांव का भैया, दूर दराज के जान पहचान वाले भैया जो जेई होंगे, देखो तनी झोला भर के रुपया ला रहे हैं रे बाबू। और वो भी इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड में जेई आ गलो, तो इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड में जेई का मतलब है सब स्टेशन का दरोगा, और दरोगा दा रो के दा चाहे गा के दा, सब स्टेशन के दरोगा हैं जेई साहब। इसलिए बाबू सिर्फ सेमेस्टर के लिए मत पढ़ो, अभी से अब अपना चेंज कर दो। तीन सेमेस्टर में हमने क्या पढ़ा नहीं पढ़ा अब उसको भूल जाओ। ये चौथा है बेहतरीन अपॉर्चुनिटी, बहुत ही बेहतरीन अपॉर्चुनिटी, इसको मत गवाओ, क्योंकि पांचों ब्रांच पेपर है। थर्ड सेम तो आपने गवा दिया, लेकिन थर्ड सेम गया नहीं है। इस बार क्या, तो हमारे पास स्मार्ट बोर्ड, कैमरा सब कुछ हो गया है। इस बार क्या होगा, पहले नहीं होने के कारण मैं सोचता था, विद्यार्थी से कमिटमेंट करता था, लेकिन पूरा नहीं हो पाता था, क्योंकि हमारे पास रिसोर्सेस के अभाव थे। लेकिन मैंने धीरे धीरे सब कुछ फुलफिल कर लिया। अब हमारे पास एक टेक्निकल टीम भी है, हमारे पास स्मार्ट बोर्ड भी है, कैमरा भी है, हमारे पास सारा कुछ है और सब व्यवस्था है। अब क्या होगा, रात में दस पंद्रह क्वेश्चन जो होगा थर्ड सेम का, धीरे धीरे जो बच्चे पास कर गए वो भी देख सकते हैं। आप लोग जो थर्ड सेम हो गए, जो पांचों पेपर पढ़ना उसका धीरे धीरे ऑब्जेक्टिव करेंगे, ऑब्जेक्टिव के साथ साथ थोड़ा थोड़ा थ्योरी भी लाएंगे तो क्या होगा, रिकॉल हो जाएगा, रिमाइंड हो जाएगा। तो आप दस पंद्रह मिनट आप उधर भी टाइम दे सकते हैं रात में, और आपका क्या होगा देखना धीरे धीरे आपका सारा थ्योरी रिकॉल हो जाएगा, कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगी। तो आप लोग टेंशन ना लें। तो इस बार जो हमारी ऑनलाइन की वीकनेस थी वो हमारी इस बार स्ट्रेंथ बन करके उभरेगी। जो भी जानकारी था मैंने सारा जानकारी दे दिया है। बाकी ऑनलाइन कोर्स लॉन्च हो चुका है, fourth sem electrical diploma academy Patna जो ऐप है प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करके आप कुछ डेमो वीडियो होगा, फ्री कंटेंट होंगे, जाके वहाँ देख सकते हैं। उसके बाद पाँच तारीख से आपका लाइव क्लास मिलना शुरू हो जाएगा, क्योंकि ऑफलाइन बैच जो होगा वो पाँच तारीख से ऑफिशियली शुरू हो रहा है। लेकिन जो बेसिक क्लासेस होंगे वो एक जुलाई से स्टार्ट होगा ऑफलाइन मोड में, उसका भी हम यूट्यूब पर लाइव करेंगे। तो ये बहुत सारी बातें करने के तो बहुत सारे हैं, बहुत सारी जानकारी देने के हैं, लेकिन शॉर्ट इन्फॉर्मेशन हमने दे रखा है, इसलिए इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ कि आप लोग स्वस्थ होंगे, पढ़ाई कर रहे होंगे और आप लोग एक हेल्दी सोच के साथ, एक सही सोच के साथ, सकारात्मक सोच के साथ और एक बढ़िया विचार रखते हुए, एक सार्थक गोल रखते हुए इस बार आप आइए, फोर्थ सेम ज्वाइन कीजिए और डेफिनेटली बेहतर कंटेंट मिलेंगे, बहुत अच्छा कंटेंट मिलेंगे। मैं कॉम्परेटिवली नहीं बोलूँगा, लेकिन मैं अपना बेस्ट डिलीवर करूँगा आप लोग के लिए, अपना बेस्ट दूंगा, आप अपना बेस्ट दोगे, जब दो बेस्ट मिल जाएगा तो सबसे बेस्ट हो जाएगा। इस वीडियो में इतना ही, thank you.